तो दोस्तों आज है थर्ड अप्रैल 2023, बात करेंगे इस वीडियो पे इंडिया का largest individual company Reliance industry limited के ऊपर, जिसके अंदर मेरा लगातार खरीदारी करने का राय था। इवन आज की डेट पे मेरा राय एकदम सेम है। तो reliance की शेयर फ्राइडे के दिन हमने देखा था चार से साढ़े चार परसेंट के आसपास हमें रिकवरी देखने को मिला था। आज की डेट पे मार्केट के अंदर भी फर्स्ट हाफ में थोड़ा करेक्शन हुआ, reliance की शेयर भी थोड़ा बहुत करेक्ट हुआ। उसके बाद सेकंड हाफ में जैसे ही मार्केट के अंदर रिकवरी देखने को मिला, reliance की शेयर भी सीधा सीधा थोड़ा बहुत रिकवर किया और क्लोजिंग दिया दो हज़ार तीन सौ इकतीस रुपये पे लगभग फ्लैट में, मतलब एंड के समय कोई बहुत बड़ा तेजी या गिरावट हमें देखने को नहीं मिला। बात करेंगे दोस्तों तीन चार इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं, एक एक करके आपके साथ मैं शेयर करूंगा। साथ ही साथ आपका आगे का रणनीति क्या हो सकता है reliance इंडस्ट्री की शेयर के अंदर पूरे जानकारी दे दूंगा। तो रिक्वेस्ट करूंगा सबको वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना। अब दोस्तों लास्ट वीक का न्यूज़ है, आपको तो मालूम ही होगा, reliance बहुत जल्दी अपना जो जियो फाइनेंशियल सर्विस का बिजनेस है उसको डीमर्ज करके फर्दर मार्केट लिस्ट करेगा। तो यहाँ पे जेफरीज हो गया, नमूरा हो गया, जो कि बड़े बड़े रेटिंग एजेंसी कंपनी है, बड़े बड़े दिग्गज ब्रोकरेज कंपनीज है ग्लोबल, इस टॉपिक को कवर किया और reliance के अंदर अपना टारगेट भी दिया। तो चलिए एक एक करके हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे जेफरीज की तरफ से स्टेटमेंट आया कि Reliance share gain as Jefferies hike target price but erase gain on profit booking. तो यहाँ पे दोस्तों जेफरीज ने काफ़ी लंबा चौड़ा टारगेट देता हुआ नजर आया। तो जैसे कि अब आप देख सकते हो कि पहले टारगेट दिया था तीन हज़ार साठ रुपये का, आज की डेट पे एक तो बाइक का रिकमेंडेशन दिया, बाई कॉल दिया, उसके साथ साथ टारगेट प्राइस दिया तीन हज़ार एक सौ रुपये। तो दोस्तों इस बारे में आपका क्या विचार है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना कि कितने महीनों पे या कितने सालों पे आपको लगता है कि तीन हज़ार एक सौ रुपये का जो टारगेट है जेफरीज ने दिया ये टच कर सकता है। उसके साथ साथ दोस्तों जो जियो फाइनेंशियल सर्विस का बिजनेस का वैल्यूएशन है वो भी मोटा मोटी जो आप बोल सकते हो कि जेफरीज की अकॉर्डिंग, जो स्टडी के अकॉर्डिंग यहाँ पे उन्होंने बताया कि लगभग नौ सौ से लेकर हज़ार करोड़ के आसपास हो सकता है। ये जैसे डिमर्ज होगा मार्केट के ऊपर जब लिस्ट होगा जियो फाइनेंशियल सर्विस का बिजनेस, तो उसका जो शेयर का पर मतलब यहाँ पे जो रेट है एक सौ चौंतीस रुपये से दो सौ चौबीस रुपये के आसपास हो सकता है। अब देखिए एट द एंड क्या होगा वो तो हमारा मुकेश अंबानी जी को ही मालूम है। तो यहाँ पे बेसिकली जेफरीज की तरफ से ये स्टार है हमें जो स्टेटमेंट देखने को मिला और टारगेट प्राइस कहीं ना कहीं दोस्तों काफ़ी हाई लेवल पे दिया। नेक्स्ट अगर हम बात करें नमूरा और एक बड़े ब्रोकरेज कंपनी, उनके तरफ से भी दोस्तों यहाँ पे टारगेट वगैरह दिया है, साथ साथ बाइंग का रिकमेंडेशन दिया। तो जैसे कि आप, आप देख सकते हो द ब्रोकरेज हैज़ यहाँ पे बाइंग का रिकमेंड दिया है, मतलब रेटिंग दिया है, उसके साथ साथ जो reliance के अंदर टारगेट प्राइस दिया दो हज़ार आठ सौ पचास रुपये पे। तो अगर हम बात करें RELIANCE इंडस्ट्री का जो ऑल टाइम हाई है तो उसी लेवल के आसपास कहीं ना कहीं दोस्तों ये टारगेट देता हुआ नजर आया। तो ये दूसरा इंपॉर्टेंट अपडेट हो गया। तीसरा इंपॉर्टेंट अपडेट पे दोस्तों हमारे यहाँ पे domestic brokerage company Motilal Oswal, नाम तो आपने सुना होगा, उन्होंने यहाँ पे एक शॉर्ट टर्म वाला टारगेट दिया। ये लॉन्ग टर्म का टारगेट नहीं है। इसके पहले हमने देखा था नमूरा या जेफरीज की तरफ से जो टारगेट प्राइस आया था वो लॉन्ग टर्म का टारगेट था, ठीक है। ये दोस्तों एकदम शॉर्ट टर्म का टारगेट दिया मोतीलाल ओसवाल फाइनेंशियल सर्विस की तरफ से with buying recommendation. Target price दिया दो हज़ार चार सौ पैंतीस रुपये का। I think कि देखिए reliance के अंदर थोड़ा बहुत यहाँ पे रिकवर कर गया तो ये लेवल अचीव करने में ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। और ये तो दोस्तों दूसरा अपडेट हो गया, सॉरी तीसरा अपडेट हो गया। चौथा जो अपडेट है दोस्तों ये सच में खुश खबर है। तो देखिए reliance जियो Outpace Bharti Airtel in active user addition in January. तो यहाँ पे दोस्तों जनवरी महीने का डेटा आउट हुआ है यहाँ पे ट्राई की तरफ से, और यहाँ पे देखा गया कि भारती एयरटेल को दोस्तों पीछे छोड़ के आगे निकल गया हमारे reliance जियो। तो यहाँ पे जो डेटा के अकॉर्डिंग reliance ने अब देख सकते हो टोटल इस महीने पे 3.5 मिलियन जो कि एक्टिव यूज़र आज की डेट मतलब यहाँ पे ऐड किया है। उसके साथ साथ जो यहाँ पे यूज़र बेस है तीन सौ चौरानबे मिलियन ट्राई के अकॉर्डिंग। उसके साथ साथ भारती एयरटेल ने टोटल ऐड किया है 1.3 मिलियन और उसके साथ साथ जो कि आज की डेट पे यहाँ पे यूज़र बेस है तीन सौ छियासठ मिलियन। तो आप देख सकते हो कितना ज़्यादा यहाँ पे डिफरेंस है। लास्ट एक महीने पे एडिशन की अगर हम बात करें, जहाँ पे भारती एयरटेल ने सिर्फ और सिर्फ 1.3 मिलियन ऐड किया, वही जियो की बात करें 3.5 मिलियन, मतलब समझ सकते हो दुगने से भी ज़्यादा, लगभग ढाई गुना के आसपास यहाँ पे ऐड किया। और बाकी रहेगा वोडाफोन, तो ये तो अब बोल सकते हो एकदम से आ, मतलब यार गैर गुजरा कंपनी है, कर्जे की बोझ के ऊपर खड़ा है, तो यहाँ पे लगभग आधा मिलियन फिर भी यूज़र ऐड किया। और आज की डेट पे जो इसका यूज़र बेस है लगभग 209 मिलियन के आसपास। तो बेसिकली आज की डेट पे अगर हम बात करें टेलीकॉम सेक्टर में दो ही बड़े कंपनी मार्केट के ऊपर यहाँ पे बोल सकते हो कॉम्पीट कर रहा है, एक भारती एयरटेल, दूसरा जियो। और जियो का यहाँ पे लगातार हमने देखा यूज़र बेस भी बढ़ रहा है और लगातार एडिशन भी ज़्यादा हो रहा है। आज की डेट पर बात करें दोस्तों, यहाँ पे एज पर डेटा एनएससी के डेटा काफ़ी अच्छा हमें कारोबार भी देखने को मिला यहाँ पे reliance की शेयर के अंदर। जैसे कि आप देख सकते हो टोटल जो क्वांटिटी यहाँ पे ट्रेड हुआ है लगभग सैंतालीस, साढ़े सैंतालीस लाख के ऊपर शेयर, जिसके ऊपर डिलीवरी हमें देखने को मिला करीब करीब 26 लाख से थोड़ा सा कम। और डिलीवरेबल परसेंटेज की बात करें तो लगभग साढ़े चौवन परसेंट के ऊपर हमें देखने को मिला, fifty four point seven one percent, मतलब काफ़ी भारी भरकम दोस्तों डिलीवरी देखने को मिला। आप देखिए इतना ज़्यादा डिलीवरी ना कोई रिटेल इन्वेस्टर्स ले, छोटे मोटे इन्वेस्टर्स लेते हैं। बेसिकली हमने देखा कि बड़े इन्वेस्टर्स जब इन्वेस्ट करते हैं तब कोई भी बड़े कंपनी के शेयर में बहुत ज़्यादा हाई डिलीवरी देखने को मिलता है। तो यहाँ से आपको मालूम पड़ गया कि जो एफ आईज हो गया, डी आईज हो गया, लगातार हमें reliance की शेयर में खरीदारी करता हुआ नजर आ रहा है। और इसके पीछे ये भी एक बहुत बड़ी वजह है कि शेयर देखिए आज की डेट में बहुत हद तक नीचे आ चुका है। अब चलिए दोस्तों मैं आपको सीधा सीधा टेक्निकल चार्ट पैटर्न को लेकर चलता हूँ, वहाँ पर जाकर हम थोड़ा डिटेल में बात करेंगे आपका आगे का रणनीति के ऊपर। आ चुका है reliance इंडस्ट्री की लास्ट छः महीने की कैंडल स्टिक चार्ट पैटर्न, ध्यान से देखना दोस्तों। पर उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। जैसे ही लास्ट दो ढाई दिन पे हमने देखा शेयर थोड़ा थोड़ा यहाँ पे रिकवर हुआ, शेयर सीधा सीधा देखिए ओवर सोल्ड जोन के आसपास से पहुंच चुका है आज की डेट में न्यूट्रल जोन पे। और एक चीज़ अगर आप इस चार्ट पैटर्न पे देखोगे दोस्तों, ध्यान से ऑब्जर्व कीजिए, शेयर कहीं ना कहीं दोस्तों एक लोअर हाई का चार्ट पैटर्न बनाया, ठीक same to same chart pattern हमने बैंक निफ्टी के अंदर भी देखने को मिला, ये same to same chart pattern कहीं ना कहीं दोस्तों हमें निफ्टी फिफ्टी के अंदर भी देखने को मिला। अगर आप ध्यान से ऑब्जर्व करोगे दोस्तों, ये जो लोअर हाई और लोअर लो का चार्ट पैटर्न, ये चार्ट पैटर्न को कैसे भी करके ब्रेक करके ऊपर जाना है, ऊपर पहुंचना है, तभी जाके कोई बहुत बड़ा मूवमेंट आना पॉसिबल है। क्योंकि reliance का शेयर देखिए यहाँ पे पीक टच किया था दो के आसपास, थोड़ा सा उसके ऊपर। उसके बाद देखिए जब पीक टच किया यहाँ पे, उसके बाद देखिए पीक टच किया यहाँ पे, आज की डेट पे देखिए इसी लेवल के आसपास जहाँ पे रेजिस्टेंस मिला। तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये जो लेवल्स है चार्ट पैटर्न के ऊपर बेस करके मैं बोल रहा हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है ब्रेक करने के लिए। तो आप पूछोगे कौन सा लेवल ब्रेक करने से ये चार्ट पैटर्न मतलब जो लास्ट कुछ महीनों से देखने को मिला ये ब्रेक होगा। तो इसके लिए reliance को अभी इमीडिएट अगर हम बात करें लगभग 2350 से लेके 2400 ये जो लेवल्स है इसके ऊपर जाके क्लोजिंग देना है, इसके बीचों बीच नहीं, बीचों बीच रहेगा तो इस चार्ट पैटर्न को ही फॉलो करेगा, फर्दर गिरावट हो सकता है। इसके ऊपर जाके स्टेबल होना है तभी जाके दोस्तों ये चार्ट पैटर्न बने, यहाँ पे ब्रेक होगा और उसके साथ साथ शेयर के अंदर एक अच्छा यहाँ पे बोल सकते हो कि स्विंग आ सकता है या अच्छा बाउंस बैक हो सकता है। अगर हम थोड़ा सा और लॉन्ग टर्म का चार्ट पैटर्न देखें तो यहाँ पे आपको साफ साफ मालूम पड़ जाएगा कि कहीं ना कहीं दोस्तों कुछ समय के लिए ये 2400 का लेवल एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट भी था, उसके बाद एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस भी हुआ करता था। मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे ड्रॉ करके दिखाता हूँ तो आके आपको अच्छे से समझ आ जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो लेवल्स है 2400 का लेवल एक टाइम पे देखिए बहुत बार यहाँ पे देखिए सपोर्ट मिला, यहाँ पे देखिए सपोर्ट मिला। कुछ समय अगर आप देखोगे उसके पीछे तो आप देख सकते हो लास्ट ईयर यहाँ पे बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस भी मिला था, काफ़ी टाइम से यहाँ पे देखिए सपोर्ट भी मिला। तो जिस वजह से ये जो चौबीस सौ तेईस सौ पचास का लेवल है ये बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है RELIANCE इंडस्ट्री की शेयर के ऊपर। अब बात करेंगे दोस्तों आपका आगे का रणनीति क्या हो सकता है, तो सिंपल भाषा में इसके पहले भी मेरे तरफ से देखिए बाइंग का रिकमेंडेशन था reliance जैसे हैवीवेट शेयर के अंदर। इस टाइप की शेयर देखिए एक तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए मैं बार बार बोल रहा हूँ, आप अगर शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स या मिड टर्म इन्वेस्टर्स हो गलती से यहाँ पे इन्वेस्ट मत करना, क्योंकि शॉर्ट टर्म में कुछ भी हो सकता है। अगर आपका टारगेट लॉन्ग टर्म का है तभी आप इसके साथ जाइए, लॉन्ग टर्म में आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट दे सकता है। बाकी दोस्तों आपके पास अगर शेयर है आराम से यहाँ पर लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करें, कंपनी लॉन्ग टर्म में अच्छी ठीक मतलब ठीक ठाक कंपनी है। इन केस अगर शेयर में गिरावट हो भी गया तो यहाँ पे इस बार कोई बहुत बड़ा गिरावट की उम्मीद नहीं है, क्योंकि लास्ट जितने बार गिरा हमने देखा करीब करीब बाईस सौ से लेकर बाईस सौ पचास के आसपास ही सपोर्ट मिला था। इस बार भी दोस्तों आशा है कि इसी लेवल के आसपास सपोर्ट मिल सकता है, बट हाँ डीमर्ज जैसे जैसे आगे आएगा, डेट आगे आएगा, वैसे वैसे दोस्तों यहाँ पे शेयर के ऊपर भी आपको गेन देखने को मिल सकता है। पॉसिबल चांस है, हंड्रेड परसेंट तो कुछ भी गारंटी नहीं है। बाकी दोस्तों टाइम टू टाइम मैं आपको अपडेट देता जाऊंगा। फिलहाल इस वीडियो के वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।
तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो अपस्टॉक जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका डीमैट अकाउंट बन जाएगा।